भारत में क्रिशी से जुड़े 60-80 प्रतिशत कार्रे महिलाई करती हैं, जबकि उनको केवल 13 प्रतिशत जमीन पर ही अधिकार प्राप्त है. महिलाओं की सामाजिक और आर्थिक तरक्की के बारे में तब तक नहीं सोचा जा सकता है, जब तक हाशिये पर जी रही ऐसी महिलाओं का जीवन, बेहतर बनाने का प्रयाज सफल ना हो. ऐसा ही एक प्रयाज, भारत सरकार के राष्ट्रिए ग्रामीन आजिविका मिशन के तहट कृशी सकी प्रोग्राम द्वारा किया गया है. इसकी एक मिसाल है केरल के तिरू वनंत पुरम जिले की कुछ ग्रामीड महिलाएं. तिरुवा नम्ता पुरम की महिला किसान अपनी क्रिशी वज में तक्नीकी परिवर्तन कर एक अच्छी आमदनी कमा रही है इस कारिक्रम का मुख्य उद्देशे क्रिशी पर निर्भार रोजगार को पढ़ावा देना और उसे टिकाव बनाना है ताकि गरीब ग्रामवासियों की मेहनत को जैविक खेती के माध्यम से देश के मुख्य धारा से जोड़ा जाए ग्रामीन विकास मंत्राले के क्रिशी सकी का मकसद ही है लोगों की पहचान कर उन्हें उप्योगत कौशल सिखाया जाए ताकि वो आर्थिक और सामाजिक संसाधनों की कमी की वचा से कहीं पिछड़ ना जाएं क्रिशी सकी इसके बाद स्ट्रक्चर अभ्यास कारिक्रम के द्वारा क्रिशी पारिस्थितिक प्रणाली को उप्योग मिलाती है जहां खेती कर जमीन, कीडों का प्रबंधन और उपज की देखरेक सिखाई जाती है इसके अलावा इन उत्पादों को बाजार से जोडने की जानकारी और मारकेटिंग के बारे में भी सिखाया जाता है क्रिशी सकी सारी यात्रा में साथ होती है लेकिन क्रिशी सकी कोई कर्मचारी नहीं है बलकि ये एक सेवा प्रदाता है केरल के तिरुवानंत पुरम जिले के कोडू वाच नूर गाउं में मीना पिछले च्छै सालों से इसी तरह की गतिविधी तंत्र पर काम कर रही है मीना को क्रिशी के क्षेत्र में काम करते हुए अब दस साल हो चुके है इसकी दो बेटियां है और उनका सपना है कि वे दोनों बड़ी होकर क्रिशी अधिकारी बने ताकि वो किसानों के जीवन को बेहतर बनाने में मदद कर सके मीना ने पिछले 6 सालों में CRP के तहट अब तक 5000 समुदाय सदस्यों को प्रशिक्षित किया है ऐसी ही एक सदस से वलसला कुमारी भी हैं जो महिलाओं के एक दल के साथ मिलकर जैविक और वरकों के इस्तमाल द्वारा सबजियां और फ़ल उगाती हैं इनके पती भी इसी क्षित्र में काम करते हैं एक अच्छी गुरू की तरह मीना ने वलसला को इस बात के लिए तयार किया है कि वो अपने उत्पादों को बाजार में सीधा स्थानिये दुकानों को बेच सके वलसला को मिले इस आत्म विश्वास से अब उसे काफी मुनाफ़ा हो रहा है यहां से कुछ किलोमीटर दूर ही पोजांडू गाउं में बिंदू और कुमारी क्रिशी सकी होने के नाते अपने उद्यम को अच्छी तरह से चला रही है इन्होंने कृशी के एकी कृट तरीके का इस्तमाल करके सबजियां जैसे बैगन, मटर, मिर्ची, मोरिंगा, भिंडी और करेला तो उगाया ही है साथ ही ये गाए, बकरी, मुर्की पालन और मदुमक्खी पालन भी करती है बिंदु केवल मदुमक्खी पालन से ही साल भर में करीब 2500 लीटर शहद बेच देती है वो इस शहद को एक-एक लीटर की बोतलों में 300 रुपए प्रती बोतल के हिसाब से बेच के अच्छा मुनाफ़ा कमा रही है गाउ में पंचायत भी साथताहिक बाजारों का आयूजन करती है इसकी मदद से पंचायती गाउं के लोग ताजे और जैविक उतपादों को खरीद पाते हैं किसी भी नए उद्यम की तरहा क्रिशी सकी भी सिर्फ एकी ही काम तक सीमित नहीं है उधारन के लिए बिंदू अपने स्कूटर पर अपने उतपादों को घर-घर बेजने जाती है इससे ये अपने लिए भरोसे मंद ग्रहकों को जुटा रही है क्रिशी सकी के पीछे की आर्थिक स्वातंतरता ही इसे सफल बना रही है क्रिशी सकी आज एक विचार नहीं रह गया है बलकि ये जमीनी स्थर पर महिलाओं और गाओं की तरक्की का एक सफल माध्यम बन कर सामने आया है महिलाओं की आपसी भागिदारी और आत्म विश्वास के साथ इन्हें आत्म निर्भर बनाने में इसका महत्पून योगदान है